दर्शोको आपका स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल देवग्य वैश्णवी में नवरात्रे शुरू हो जाएंगे नवरात्रों में सांजी मया की विशेष पूजा होती है और आपको ये पूजा किस जंग से करने चाहिए सांजी मया की पूजा एक महत्पून और पारम परिकृती से है जो कि मुखे रूप से उतर भारत में की जाती है ये विशेष रूप से नवरात्री और अन्य तुहारों के समय की जाती है सांजी मया के लिए आपको कई समानों की खट्टी करने की जरूरत है इसलिए सांजी महिया की आपको मूर्थी बनाने के लिए मिट्टी आ चोक या एक बरतन की जरूरत पड़ेगी आपको रंगी चूरन जैसे हल्दी, कुम-कुम, रंगी मिट्टी, पूल, गुढल, मिठाई, लड्डू, मोती चूर के लड्डू, अगर बत्ती और दीपक, चा बनाएं, सांजी महिया का सुष्वरू बनाता समय, रंगों का इस्तमाल करें, और सांजी महिया का आकार बनाएं, हिए आकार देव्य आहाम तोर पर देवी का होता है, आपको मत्ती चाने की लड़ति ना, सांजी महिया के सामने फूल는데ार, मिठाई, मिठायों-ई खरक k запис, औ पूजा करने से घर में सुक्षान थी स्मृदी बनी रहती है उत्ता परदेश और हर्याणा में शांजी मया की पूजा विशेश रोप से कि जाती है उनकी शाम के समय आरती की जाती है और सब लोग इखटा होकर सभी के घरों में जा जाकर आरती गाते हैं सांजी माता एक दुर्गा देवी का ही रूप है कुछ लोग सांजी माया को गोरी माता के रूप में मानते हैं कुछ देवी दुर्गा के रूप में मानते हैं कुछ काली माता के रूप में मानते हैं सांजी माया की पूजा मुखे रूप से निवरात्री, दीपावली और अनेविशे अफसरों पर की जाती है कहते हैं कि सांजी महिया का पूजन से परिवार में सुक शांती और प्रेम का संचार होता है सांजी महिया से भी भक्तों की इच्छा को पूर्ण करती है सांजी महिया की पूजन से घर की महिया अपनी करिवार के लिए संबर्पन और भक्ती का प्रदर्शन करती है सांजी महिया को समाज में एक मा के रूप में माना गया है लोग इसे घर की रखशक और आख्षिरबाद देने वाली देवी मानते है धन्यवाद